नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आदित्य कुणर और एस्टो साइंस चैनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों आज के इस वीडियो में हम मीन राशी के पुरुष किस तरह के रहते हैं, कैसी उनकी विचारधारा रहती है, किस तरह का उनका स्वभाव रहता है, उनकी आर्थिक इस्तिती, उनके जीवन में कैसी रहती है, उनका रहन सहन किस प्रकार के होते है, कैसी उनकी वाणी इन सारी विशेव पर आज हम इस वीडियो में बात करेंगे दोस्तो काल पुरुष की पत्रिका में मीन राशी बारवे इस्थान में आते हैं स्त्री राशी है, इनके स्वामी देव ब्रियस्पती है, जलतत्व राशी है और साथ ही द्वी स्वभाओ ये राशी है दोस्तो अगर हम मीन राशी के पुरुषों की बात करें तो सबसे ज़्यादा भावनाशील 12 राशियों में मीन राशी के पुरुष होते हैं और ये जो भावनाओं की बात है मीन राशी के पुरुषों में इनके जीवन में हर एक छेत्र में देखने को मिलता है इस राशी के पुरुषों में जीवन को देखने का जो नजरिया होता है वो ज़्यादा सीरियस नहीं रहता है ये light mood लेकर चलते हैं और साथ ही बहुत ही मिलनसार ये राशी के पुरुष होते हैं मीन राशी के पुरुषों में इनके पहनावे की या इनके रहन सहन की बात करें तो ये इनके mood पर depend करते हैं ये कभी बहुत ही trendy कपरे पहनेंगे कभी एकदम normal simple कपरे पहनते हैं जिस प्रकार के भी fashion इन्हें पसंद आ जाए ये उन्हें try कर लेते हैं इसे की मैंने पहले कहा कि ये बहुत ज्यादा moody रहते हैं तो इनका mood के उपर इनके पहनावा इनका रहन सहन depend करता है इस राशी के पुरुष बोलने चालने में बहुत ही normal होते हैं हाला कि इनका intellectual level बहुत ही अच्छा होता है इस राशी के वेक्तियों को आप जो भी बोलोगे वो उनी बातों के साथ हां में हां मिलाते चले जाएंगे ये आपकी ज़्यादा सुनेंगे अपनी बाते नहीं व्यक्त करेंगे इस राशी के पुरुष emotional level पर बोलना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं मीन राशी के वेक्तियों पर आप भरोसा कर सकते हैं बहुत ही ज़्यादा trust वर्थी ये रहते हैं और साथ ही दोस्तों सामने वाले वेक्ति पर ये जल्दी विश्वास कर लेते हैं इसी वज़ा के कारण ये अपने जीवन में कभी परेशानियों में भी फस जाते हैं इनके साथ धोखा भी हो जाता है दोस्तों जैसे कि मैंने पहले कहा कि मीन राशी के पुरुष बहुत ज़्यादा भावनाशील होते हैं इसी कारण ये दूसरों की मदद करने में बहुत ही आगे रहते हैं उनके दुखों को ये एकदम जाकर फील करते हैं बारा राशियों में सबसे ज़्यादा भावनाशील राशी मीन राशी है मतलब इन्हें टीवी सिरियल मुवीज में कोई emotional scene चल रहा हो उनमें भी ये दुख का अनुभाव कर लेते हैं तो मीन राशी के वेक्तियों में ये बात बहुत ज़्यादा महतपूर्ण हो जाती है इसी कारण दूसरों का दुख दर्ग बाटने में ये सबसे ज़्यादा अच्छी राशी मानी जाती है जी हाँ दोस्तों ये भावनात्मक इस तर पर जाकर लोगों को समझ लेते हैं मीन राशी के पुरुष बहुत ज़्यादा भावनाशील होने के कारण ये लोगों से बहुत ही अलग तरीके का relation डेवलोप कर लेते हैं जिसके कारण लोगों के सहानू भूती भी इनके तरफ हो जाता है जो की बहुत ही अच्छी बात है इसी वज़े से इनकी जो इमेज रहती है समाज में वो बहुत ही अच्छे रहते हैं इस राशी के पुरुष बहुत ही अच्छी देखी जाती है ये बात मीन राशी के पुरुशों में बहुत ज़्यदा देखी जाती है और इनके वेक्तित्व में ये बहुत ही महतुपूर्ण बात है मीन राशी के पुरुष दिखने में इनकी personality बहुत ही अच्छी होती है साथ ही इनका वधिक स्तर बहुत ही अच्छा होता है हलाकि ये अपनी जीवन में 40 के उम्र के बाद थोड़े मोटे पाये जाते हैं इसके उपर आप अगर थोड़ा exercise कर लो अपने आपको थोड़ा maintain कर लो तो आपकी personality बहुत ही अच्छी रह सकती है इस राशी के पुरुष काम के छेतर में थोड़े lazy पाये जाते हैं इनकी विचारधारा कुछ ऐसी रहती है यह अपने कामों को लेकर करेंगे, सोचेंगे, बेखेंगे कुछ इस तरह की विचारधारा रखते हैं जिसके कारण इनके काम समय पर पूरे नहीं होते हैं कितना भी प्रैतन कर ले यह थोड़े से अपने काम के छेतर में पिछे रह जाते हैं यह अपने जीवन में ज़्यादा हार्ड वर्क नहीं करते हैं फिसीकल लेविल का जो would नहीं कर पाते हैं इस राशी के पुरुश अपने काम के लिए कोई विजन नहीं रखते हैं कि यह काम मुझे इसी तरह करना है इसी वक्त में complete करना है इनके लिए काम मतलब एकदम सिंपल तरीके से ये लेकर चलते हैं उन कामों को कोई टाइम फ्रेम के अंदर कम्प्लीट करने के लिए नहीं सोचते हैं दोस्तो ये कुछ कम्या होने के बावजूद मीन राशी के पुरुष बहुत ही भाइग्यशाली होते हैं इनका लख फेक्टर इनके पूरे जीवन में बहुत ही अच्छा रहता है ये अपने भाइग्य के कारण जीवन में सक्सेस प्राप्त कर लेते हैं ये अकेली ऐसी राशी है जो बहुत ज़्यादा लखी होती है जी हाँ दोस्तो करियर के मामलों में ले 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 रिलेशन्शिप के मामलों में ले ले या फिर आप इनके आर्थिक डिस्टी को ले ले सारे ही मामलों में ये बहुत ही लखी साबित होते हैं ये सारे अवगुन होने के बावजूद मीन राशी के पुरुष अपने केरियर के छेतर में बहुत अच्छी तरह सेटल हो जाते हैं इस राशी के पुरुष अगर बिजनेस से ज़्यादा गौवर्मेंट या प्राइवेट सेक्टर में जॉब करें तो ये ज़्यादा सफल रहते हैं और इन छेतरों में ये अच्छा परफॉर्म भी कर लेते हैं हाला कि मीन राशी के पुरुष बिजनेस या व्यवसाई करने के लिए ज़्यादा आगे नहीं बढ़ते हैं हाला कि मीन राशी के पुरुष खुद से भी व्यवसाई करने के लिए आगे नहीं बढ़ते हैं इनके पूरे जीवन में इनका भाइग्ग का साथ रहने के कारण, बहुत लखी होने के कारण, इनको financial status में कोई भी problem नहीं आती है, और इनके जीवन में किसी भी तरह का problem आ जाये, वो अच्छी तरह solve भी हो जाते हैं, कुछ इस तरह का luck लेकर ये अपने जीवन में आते हैं, म अभास इनको अपने जीवन में हो जाते हैं, ये जो intuition वाली बात है, या फिर जिसे हम कह सकते हैं six sense, ये बाकी की राशियों में इतना नहीं देखने को मिलता, लेकिन मीन राशी के पुरुषों में ये बहुत ही अच्छे होते हैं, मीन राशी के पुरुष को अगर relationship के मामल में देखें, विवाहिक जीवन के संदर्फ में या फिर प्रेम संबंद में ये बहुत ही अच्छी तरीके से रहते हैं, क्योंकि इन में विचारधारा रहती है कि हर एक को मदद करें, उनकी भावनाव को समझें, उनके साथ अपना सुख दुख शेर करें, इस तरह का nature रहन में कोई भी बड़ी कॉम्प्लिकेशन्स या प्रोब्लेम में नहीं पड़ते हैं, और इनका जीवन बहुत ही सुखी रहता है, तो दोस्तो ये था मीन राशी के पुरुष, किस तरह के रहते हैं, कैसी उनकी विचारधारा रहती है उनके पूरे जीवन में, अगर आपको य दीवी जानकारी अच्छी लगी, तो हमारे वीडियो को लाइक जरूर करें, साथ ही कॉमेंट बॉक्स में, जय श्री राम अवशे लिखें, धन्यवाद दोस्तों